हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गले का नया डिज़ाइन। यहाँ पर देखिए मैंने कैनवस लिया है और इस पर मैंने पौने पाँच इंच का चौड़ाई का नाप लिया है और बारह इंच लंबाई का नाप लिया है। अब नीचे में लंबाई पर मैं देखिए एक इंच और एक पॉइंट का निशान लगा दिया है मैंने और इसे क्रॉस में लाइन बना ली है। ये हमारे गले के लिए कैनवस तैयार है। इसे कटिंग करके मैं कपड़े पर चिपका दूंगी। यहाँ पर देखिए मैंने चौदह इंच लंबी और दो इंच चौड़ी मैंने दो पट्टियाँ तैयार की है, उसे मैंने कपड़े पर चिपका लिया है। अब यहाँ पर हम गले का सेंटर का निशान लगाएंगे। अब ये देखिए यहाँ पर मैं कैनवस की इस तरफ किनारी पर मैं सिलाई लगा दूंगी। यहाँ पर देखिए जो मैंने पट्टियाँ ली थी उसके मैं कपड़े को इस तरह से फोल्ड करके कैनवस की किनारी पर सिलाई लगा दूंगी और उसके ऊपर मैंने ये लेस रखकर सिलाई लगा दी है। यहाँ पर मैंने पाँच नंबर की सिलाई लगाई है। ये देखिए इस तरह से मैंने लेस फिक्स कर ली है। अब एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने काट लिया है। हमारी ये दो पट्टियाँ तैयार होगी। ये देखिए अब यहाँ पर मैंने गले को देखिए कुर्ती के फ्रंट पे मैंने सबसे पहले गले के कैनवस पर लेस को इस तरह से अंदर सीधा रखकर मैंने सिलाई लगा दी थी। जिस तरह से हम गुम लेस लगाते हैं गले में, उस तरह से मैंने ये लेस की पट्टी है दोनों तरफ लगा दी थी। और मैंने इस तरह से कुर्ती के फ्रंट पर रख के देखिए इस तरह से सिलाई लगाई है दोनों साइड से और नीचे से मैंने खुला रखा है गले को। ये देखिए ये हमारी जो पट्टी लगेगी वो गुम लेस की तरह लगेगी, इसमें सिलाई बाहर नहीं दिखेगी। ये देखिए ये हिस्सा मैंने खुला छोड़ा है। अभी देखिए इसको मैं कटिंग कर लूँगी बीच का कपड़ा गले का। बहुत ही फिनिशिंग से और बहुत ही अच्छा ये गले का डिज़ाइन बनेगा। बैक साइड में बिल्कुल भी सिलाई का कपड़ा नहीं दिखेगा। ये गुम लेस की तरह हमारी पट्टी है निकल के बाहर आएगी लेस की। ये देखिए मैंने गले को कटिंग कर लिया है और यहाँ कॉर्नर पर मैंने इस तरह से कट लगा दिए हैं। अभी तक आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए। और अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है या आगे और कुछ सीखना है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। अब यहाँ पर देखिए जो मैंने बीच का हिस्सा गले का खुला रखा था उसके अंदर मैं ये लेस की पट्टियों को दोनों को इस तरह से डाल दूँगी। अभी तक ये ट्रिक आपको किसी ने भी नहीं बताई होगी यूट्यूब पर।
ये देखिए इस तरह से हमारी गले की पट्टी पीछे आ गई है और हमारी जो लेस की पट्टी है वो अंदर की तरफ चली गई है सिलाई में। यहाँ पर ये देखिए फ्रंट में इस तरह से ये हमारे गले का लुक आएगा। यहाँ पर देखिए जो मैंने अंदर की तरफ लेस की पट्टियाँ डाली है, अब उसको मैं गले की पट्टी के साथ और कुर्ती के फ्रंट के साथ इस तरह से सिलाई लगाऊंगी अंदर। देखिए कपड़े को मैं दोनों को अंदर की तरफ करके मैं सिलाई लगा दूंगी। हमारी लेस की पट्टी ये बीच में आएगी और गले की पट्टी और कुर्ती के फ्रंट की पट्टी आजू बाजू में आएगी उसके ऊपर नीचे। ये देखिए इस तरह से ये हमारा पूरा गला कवर हो गया है। ये देखिए यहाँ पर मैंने जो एक्स्ट्रा लेस की पट्टियाँ हैं उसे कटिंग कर दिया है। अब यहाँ पर देखिए जो मेरा अस्तर है मैं उसके साथ गले की जो पट्टी है हमारी अंदर फोल्ड की हुई उसे मैं सिलाई लगा दूंगी ताकि हमें तुरपाई नहीं करनी पड़े और हमारा काम आसान हो जाए। ये देखिए हमारा गला बनकर तैयार है। अभी इसमें हमें बीच में और कपड़ा लगाना है। यहाँ पर देखिए मैंने एक कपड़ा ले लिया है लंबाई में। अब इसे मैंने इस तरह से प्लीट्स ले ली है। इसमें आधा आधा इंच की प्लीट्स ली है मैंने। ये देखिए इस तरह से दूसरी तरफ भी मैं प्लीट्स लेते हुए सिलाई लगा दूंगी। अब यहाँ पर देखिए मैंने एक कपड़ा लिया है त्रिकोण, जो हमारे गले की कटिंग में से बीच में से निकला था, उसी को मैंने इस पर रखकर इस तरह से सिलाई लगा दी है ताकि हमारे बैक साइड में प्लेन कपड़ा आ जाए प्लीट्स वाले हिस्से के पीछे। ये देखिए इस तरह से मैंने पलट कर अब मैं इसे भी सिलाई करके अटैच कर दूंगी ऊपर वाले कपड़े के साथ।
ये देखिए, हम इसे इस तरह से गले के बीच में लगाएंगे। सबसे मैं पहले मैं गले का नाप ले लूँगी। मैंने ऊपर से पाँच पाँच इंच का नाप लेकर दोनों तरफ निशान लगा दिए हैं। अब ये देखिए, मैं निशान से ही इस कपड़े की प्लीट्स वाले कपड़े को रखकर मैं सिलाई लगाऊंगी। ऊपर से गले की चौड़ाई का भी हमें नाप ले लेना है, जो कि मेरा साढ़े सात इंच है। ये ब्रॉड गला है, इसलिए मेरा नाप इसमें थोड़ा चौड़ाई का ज़्यादा है। अगर आपको ब्रॉड गला नहीं बनाना है तो आप रेगुलर जो नॉर्मल गले का नाप होता है उस हिसाब से भी आप ये गले को बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे ब्रॉड स्टाइल में बनाया है। ये देखिए, हमारे दोनों निशान की तरह साथ ही वो कपड़ा आना चाहिए प्लीट्स वाला। अब यहाँ पर पीछे का एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर लूँगी मैं। ये देखिए, हमारे गले की फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है। बैक साइड से।